CTET में 40 क्वेश्चंस आते हैं social science के कंटेंट से, samajik vigyan के कंटेंट से 40 क्वेश्चंस आते हैं, जिसमें से 20 से 22 क्वेश्चंस सिर्फ हिस्ट्री के होते हैं। और ऐसा ही सभी टीचिंग एग्जाम्स के साथ है, चाहे वो स्टेट टेट कोई भी ले लो आप। तो इन सभी को करने का सबसे बेहतरीन तरीका है कि आप NCERT की बुक पढ़ें। Hello everyone, it's me Sneha Singh and welcome to Preparation Bee. इस वीडियो में हम करेंगे हिस्ट्री की NCERT की बुक की समरी। ठीक है, पार्ट वन है ये, class 6 से कर रहे हैं। तो स्टार्ट करते हैं। पहला पॉइंट है ये, अब ये जो कंटेंट देख रहे हो आप, ये बुक में फॉरवर्ड से लिया गया है या नेशनल एंथम जो भी दिया गया है उससे लिया गया है। कंटेंट जहाँ से चालू होगा चैप्टर, वहाँ पे मैं बता दूँगी आपको। तो पहला पॉइंट है नेशनल एंथम, जिसे हम राष्ट्रगान कहते हैं हिंदी में। ये कंपोज किया था किसने? रविन्द्रनाथ टैगोर ने किया था। और किसमें, उन्होंने कौन सी भाषा में लिखा था? बांग्ला में लिखा था, मगर बाद में उसका ट्रांसलेशन उसको, उसको बदल के हिंदी में जो किया गया वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में अडाप्ट हुआ, हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में अडॉप्ट हुआ, उन्हें उसे मान लिया गया 24 जनवरी 1950 को। ठीक है, तो ये आपको बात पता होनी चाहिए कि कब अडॉप्ट हुआ था, ट्वेंटी फोर्थ जनवरी 1950। ये डेट एकदम याद कर लें। अब ठीक है, इसके बाद क्या दिया है कि why do we study history. ठीक है, तो जितने भी आप टीचिंग एग्जाम्स ले लोगे ना, कंटेंट पे फोकस है, बट इसके साथ साथ आपको ये भी पता होना चाहिए कि आप जो सब्जेक्ट पढ़ा रहे हो उसका एम क्या है, उसका मकसद क्या है। ठीक है, तो हम इतिहास को क्यों पढ़ते हैं? To understand the working of our social world, ये समझने के लिए कि विश्व की कार्यप्रणाली कैसी है। ठीक है, हमारा जो वर्किंग वर्ल्ड है सोशल, वो कैसे काम करता है, ये सब चीज़ों को समझने के लिए हम हिस्ट्री को पढ़ते हैं। और ये हमें मदद करता है ये समझने के लिए कि ये जो हमारा प्रेजेंट वर्ल्ड है, जिस हम विश्व में जी रहे हैं, वो कैसे इवॉल्व हुआ, उसकी उत्पत्ति कैसे हुई, उसमें सोशल स्ट्रक्चर्स कैसे बने, ये सब चीज़ों को समझने के लिए। और इसको हम इस तरीके से भी देख सकते हैं इतिहास को कि ये एक जर्नी है, एक यात्रा है टाइम एंड स्पेस में। ठीक है, समय और समय में एक यात्रा की तरह है। And history is not just about political events but everything that happens in society. सिर्फ कोई वॉर कब हुआ, किसकी लड़ाई कैसे हुई, कब हुई, किस कारणों से हुई, ये जानना ज़रूरी, ये जानना ही सिर्फ हिस्ट्री नहीं है, बल्कि हमारे समाज में जो भी चीज़ें हो रही हैं उन सभी के बारे में जानने को हम हिस्ट्री कहते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। बुक में एक्टिविटीज़ दी गई हैं, ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है, इसीलिए ये मैंने इंक्लूड किया है।
बुक में कौन कौन सी एक्टिविटीज़ हैं? लेट्स रिकॉल है, लेट्स डिस्कस, लेट्स डू. आओ याद करें, आओ चर्चा करें या फिर आओ करके देखें, ठीक है। ये तीन तरीके की एक्टिविटीज़ बुक में है। अब इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, यहाँ से चैप्टर स्टार्ट हो रहा है। ट्रिब्यूटरीज या फिर सहायक नदी जिसे कहते हैं, वो क्या होती हैं? ऐसी छोटी छोटी नदियाँ जो आगे जाकर एक बड़ी नदी में मिल जाती हैं, उसे कहते हैं ट्रिब्यूटरी या फिर सहायक नदी। जैसे कि गंगा एक बड़ी रिवर है, ठीक है, बड़ी नदी है, उसकी ट्रिब्यूटरी क्या है, उसकी सहायक नदी है सोन है, और भी बहुत सारी हैं, ठीक है। तो आप समझ रहे हैं, मतलब एक बड़ी रिवर में जब छोटी छोटी नदियाँ आके मिल जाती हैं तो उन्हें ही कहते हैं ट्रिब्यूटरी, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है हिंदू एंड इंडिया। ये जो दो शब्द हैं वो किससे लिए गए हैं? ये लिए गए हैं इंडस। इंडस एक शब्द है, इससे लिया गया है, जिसको संस्कृत में सिंधु भी कहते हैं, ठीक है। सिंधु आपने नाम सुना ही होगा। अब उसके बाद है मैन्युस्क्रिप्ट। मैन्युस्क्रिप्ट या फिर पांडुलिपि। मैनु मैनु का मतलब होता है हैंड, मतलब हाथ से लिखी गई, स्क्रिप्ट मतलब लिपि। आपने जो यहाँ पर इमेज देखी ये है पांडुलिपि का एग्जाम्पल, ठीक है, मैन्युस्क्रिप्ट का एग्जाम्पल है। और इसकी खास बात क्या है कि ये लिखी जाती थी हिमालयन बिर्च पे, हिमालयन बिर्च या फिर भोजपत्र जिसे हम कहते हैं, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है आर्कियोलॉजिस्ट और हिस्टोरियंस में लोगों को कन्फ्यूजन होता है कि आर्कियोलॉजिस्ट किसे कहेंगे। आर्कियोलॉजिस्ट एंड हिस्टोरियंस दोनों इतिहास की पढ़ाई करते हैं, है ना, हिस्ट्री के बारे में जानते हैं। तो आर्कियोलॉजिस्ट किसको कहेंगे? जो फिजिकल मटेरियल्स के बारे में पढ़े, और हिस्टोरियंस किसको कहेंगे? जो रिटन मटेरियल, लिखित रूप से जो भी चीज़ें हैं उनकी पढ़ाई जो करें उन्हें कहेंगे हिस्टोरियंस, इतिहासकार उन्हें कहेंगे। और पुरातत्वविद उन्हें कहेंगे जो सिक्कों के या फिर कोई स्ट्रक्चर है, स्कल्पचर है, उन सब की पढ़ाई करें, उन्हें कहेंगे आर्कियोलॉजिस्ट, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट है, अब यहाँ पर बहुत ही इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, आप ध्यान दें, समझना ज़रूरी है कि टाइमलाइन कैसे है, ठीक है। पहला लिखा है बीसी, बिफोर क्राइस्ट, और बीसीई, ये दोनों का इस्तेमाल हम एक चीज़ के लिए कर सकते हैं, या तो बीसी लिख सकते हैं या फिर बीसीई लिख सकते हैं। बीसी का अर्थ होता है बिफोर क्राइस्ट, ठीक है, या फिर ईसा पूर्व, और बीसीई का तात्पर्य है बिफोर कॉमन एरा, ठीक है। अब ये क्या है, देखो हमारे इतिहास में हमने गिनती कहाँ से चालू की कि ये पहला वर्ष है, ये दूसरा वर्ष है, ये तीसरा वर्ष है, तो ये हमने ईसा मसीह के जन्म से शुरुआत की, ठीक है। तो हमने, हम अभी किस में जी रहे हैं, 2020 में जी रहे हैं, मतलब ईसा मसीह का यहाँ पर समझो जन्म हुआ है और उन, उनके जन्म से कितना समय हो गया है, 2020 समय हो गया है, और इसी को हम कहते हैं कॉमन एरा, ठीक है, इसी को क्या कहते हैं? कॉमन एरा या फिर कहेंगे एडी। ठीक है, अनुदामिनी यहाँ पर है, एडी का मतलब अनुदामिनी। ये क्या है? एक लैटिन वर्ड है, in the year of the Lord. ठीक है, मतलब ईसा मसीह के जन्म से हमने जो शुरुआत की है उसे कहते हैं एडी या फिर कॉमन एरा। ठीक है, अब इसके पहले जो भी चीज़ें हुई उसको, उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं बीसी का या फिर बीसीई का। ठीक है, मतलब आपने समझ ही लिया बीसीई बिफोर कॉमन एरा और बीसी मतलब बिफोर क्राइस्ट। ठीक है, आप आई होप आप समझ गए होंगे कि कहाँ से गिनती शुरू हुई है और बीसी, बीसीई या फिर सीई या फिर एडी में क्या फ़र्क है। ठीक है, अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, बिगिनिंग ऑफ एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर की शुरुआत कब हुई, मतलब खेती की शुरुआत कब हुई धरती पर? तो तकरीबन 8000 साल पहले एग्रीकल्चर की शुरुआत हुई। ठीक है, अब ये जो इंडस वाला पॉइंट है, हिंदू घाट, सिंधु घाटी सभ्यता, ये बाद में हम देखेंगे। अब इसके बाद देखते हैं next point, why hunters and gatherers moves. ठीक है, आखेटक खाद्य संग्राहकों को घूमने का कारण क्या था, वो किस कारण से घूमते थे? आप डेट्स याद कर लोगे, मगर आप CTET का paper उठा के देखो, लास्ट जो पेपर हुआ था उसमें ही ये बीसीई से क्वेश्चन आया था। और ठीक है, उसमें कारण ज़्यादा पूछता है कि कोई भी चीज़ हुई तो क्यों हुई। ठीक है, अब यहाँ पर है why hunters and gatherers moves, तो हंटर्स और गैदरर्स क्यों मूव होते थे, आखेटक खाद्य संग्राहकों के घूमने का कारण क्या था? कारण ये था कि प्लांट और एनिमल रिसोर्स, भोज, जब एक जगह पर इंसान कई दिनों तक रहता था तो वहाँ पर रहने वाले जो प्लांट्स होते थे, ठीक है, उस समय खेती नहीं होती थी, तो वहाँ पर जितने भी खाने लायक चीज़ें थीं वो खा खा के वहाँ पर कुछ दिन में ख़त्म हो जाती थी और वहाँ के जानवर भी ख़त्म होने लगते थे, तो उन्हें भोजन की तलाश में बाहर जाना पड़ता था। एक कारण ये है। दूसरा कारण क्या है? एनिमल मूवमेंट, मतलब जो शिकार जानवर होते हैं वो हमेशा घूमते रहते हैं, ठीक है, तो उनको खाने वाले जो हैं उनको भी उनके पीछे जाना होगा, है कि नहीं? तो ये दूसरा कारण है उनके घूमने का। उसके बाद है तीसरा कारण, सीजनल फ्रूट, जो हम देखते हैं कि फल फूल किसी एक मौसम में आते हैं, ठीक है ना, तो इस कारण से भी उन्हें घूमना पड़ता था अलग-अलग जगहों पर। और चौथा है वाटर रिसोर्स। वाटर रिसोर्स मतलब देखो, जो बड़े-बड़े तालाब नदियां हैं वो जल्दी सूखते नहीं थे, मगर कभी-कभी ऐसा मौसम हो जाता था, गर्मी बहुत ज़्यादा होती थी कि कुछ छोटी नदियां या फिर तालाब सूख जाते थे, तो उन्हें पानी की तलाश में घूमना पड़ता था। ठीक है, तो आपको ऑप्शंस ऐसा दिया रहेगा कि क्या कारण है आखेटक खाद्य संग्राहकों के घूमने का, जिसमें से एक पॉइंट अलग दिया होगा, उसे ही आपको चूज़ करना होगा या पूछेगा कि इन इन तीनों में से कौन सा सही है, इन चारों में से कौन सा सही है। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान दें आप। अब इसके बाद देखो पॉइंट है कि घास स्थलों का निर्माण कैसे हुआ, कैसे हुए। तो तकरीबन बारह हज़ार साल पहले एक मेजर क्लाइमेट चेंज हुआ, मतलब बहुत ही बड़ा जो हमारा तापमान, ये जो सब कुछ है, वातावरण बदल गया और कैसा हो गया, गर्म हो गया, और इसी से ग्रासलैंड्स बने, घास स्थल का निर्माण इसी प्रकार हुआ। ठीक है, अब इसके बाद है पैलियोलिथिक पीरियड। पैलियोलिथिक पीरियड आप सब जानते होंगे, पूरा पाषाण काल या फिर पूर्व पाषाण काल, या फिर आप कह सकते हो प्राचीन अश्मयुग। ठीक है, जिसमें पैलियो का मतलब है, पैलियो पैलियोलिथिक पीरियड जो देख रहे हैं, पैलियो का मतलब होता है ओल्ड और लिथिक का मतलब होता है स्टोन। ठीक है, प्राचीन प्रा, प्राचीन मतलब पूरा मतलब हो गया प्राचीन और पाषाण मतलब हो गया पत्थर। ठीक है, तो ये इसका टाइमलाइन क्या था, मतलब ये किस तकरीबन दो लाख से बारह हज़ार साल तक के समय को कहते हैं पैलियोलिथिक पीरियड। ठीक है, तो अश्म युग जितने भी हैं उनका पीरियड ये आपको पता रहे, आप अगर हिस्ट्री टीचर बनने जा रहे हो तो ये सारी चीज़ें आपको बेसिक तौर पर पता होनी चाहिए। ठीक है, अब इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है मीजोलिथिक पीरियड या फिर मध्य पाषाण युग या फिर मध्य अश्म युग। ठीक है, इसका टाइमलाइन क्या है, तकरीबन बारह हज़ार से दस हज़ार साल पहले। ठीक है, इसमें क्या हो, इसकी क्या खासियत थी कि इसमें जो स्टोन टूल्स थे, मतलब जो पत्थर के औजार थे, वो बहुत छोटे-छोटे आकार के थे, जिनको माइक्रोलिथ्स भी कहते हैं। ठीक है, और पैलियोलिथिक में जो थे वो काफ़ी बड़े थे और वो अच्छी तरीके से ढाले नहीं गए थे। और मीजोलिथिक में छोटे-छोटे हथियार बनने लगे और उनको घसकर एक आकार में बनाया जाने लगा। उसके बाद हुई शुरुआत नियोलिथिक पीरियड की, मतलब नवपाषाण युग की, जिसमें अलग-अलग, छो-, अलग-अलग आकार के बनने लगे। और इसका टाइमलाइन है दस हज़ार से समय नहीं लिखा है, मगर आप ले सकते हैं तकरीबन आठ हज़ार साल पूर्व। ठीक है, सिरका आठ हज़ार साल पूर्व, सिरका मतलब होता है लगभग। ठीक है, और इसकी, इसमें सबसे रिमार्केबल चीज़ क्या हुई कि एग्रीकल्चर स्टार्ट हुआ। नियोलिथिक पीरियड में इंसानों ने कृषि की शुरुआत की। ठीक है, और इंडिया में, हाँ, ये क्वेश्चन ऑलरेडी CTET दिसंबर में पूछ चुका है कि इंडिया में ऑस्ट्रिचेस थे पहले, ये कैसे पता चला कि पैलियोलिथिक पीरियड में थे? ये इससे पता चला कि महाराष्ट्र में जगह है पाटने, पटने, वहाँ पर बहुत ही बड़ी मात्रा में ऑस्ट्रिच एग के शेल्स पाए गए। इससे पता चलता है कि यहाँ पर ऑस्ट्रिच पहले थे, अभी भी हैं मगर उस समय भी थे। और यहाँ पर हम ये जो लास्ट पॉइंट बचा था कि Indus valley civilization, Indus valley civilization या फिर हड़प्पा कालीन संस्कृति, इसका टाइमलाइन क्या है? तकरीबन 4700 साल, 700 साल से 3900 साल, ठीक है। तो ये पॉइंट्स थे पार्ट दूसरे तक। अब नेक्स्ट पीरियड, नेक्स्ट वीडियोस में हम आगे के कवर करेंगे। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। कुछ भी नहीं समझ आया तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। And thanks for watching.